दोस्तों नमस्कार रोच रेगुलर ये वर्ड आप लोगों को सुनने में आते हैं ये शब्द आप सुनते हैं कि उप्टिमिस्टिक होना अच्छी बात और टैप्टिमिस्टिक प्यस्टिमिस्टिक होना बुरी बात इन दोनों में फरक क्या होता है, फरक यह होता है मेरे दोस्तों, तो optimistic nature के लोग होते हैं, वो बुराई में भी अच्छा ही देखते हैं, जैसे example से समझाता हूँ, कि जैसे मालो हम foreign trip पे गए हैं, या अपने बेटे से मिले गए हैं, तो वहाँ optimistic आदमी हर चीज़ में अच्छा ही देखेगा, कितना आनंदारा है, कितने अच्छी हवाएं हैं, कितना अच्छा environment है, कितना अच्छा pollution free जगे है, वो नुक्स नहीं देखेगा, और जो पेस्टिविस्टिक आदमी है, वो कहएगा, रहे यार, साला बड़ी दिक्कत है यहां, पॉर्ट में जेट नहीं है, हावाँ में ये environment में, सुबह बारिश, दुपैर को धूप, और दिन बहुत छोटे हैं, हवाएं तेज चल रही हैं, सर्दी लग रही है, और जग में, सभ़ी में का और यही फरस्ते सब्सक्रांनोब अप्तिमिस्टिक, अर उसपे वर्क करें, उसके लिए अपनी स्किल्स बढ़ाएं, और आगे बढ़ते हैं, यही जीवन का संकल अब लेते हैं, और आप्टिमिस्टिक बनते हुए अपने जीवन का हर मियमन सफल बनाने का अप्टाप्न करेंगे धन्यवाद